Hello friend, once again most welcome to my YouTube channel. तो फ्रेंड, जैसा कि आप बीकॉम फर्स्ट सेमेस्टर का बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन का पेपर था, तो मेरे पास क्वेश्चन पेपर की सीट है जिसमें कि मैं आपको उसका आंसर की बताऊंगा, जिससे आपको अच्छा खासा मीन 90 टू 100% अप्रोक्स आइडिया लग जाएगा कि आपने कितने मार्क्स के सही क्वेश्चन किए हैं। तो फ्रेंड, बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड, जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने पेज को ओपन कर लिया। अब स्क्रॉल करके नीचे जाता हूँ तो फर्स्ट क्वेश्चन हो जा रहा है, संगठन क्या है, व्यवसायिक संगठन क्या है। तो इसमें जो ऑप्शन है थर्ड नंबर पे जो ऑप्शन है वो सही है, इसका दोनों। तो इसको एक बार इंग्लिश में दे, दे, देख लेते हैं। Business organisation is art science बात। तो फ्रेंड जो इसका सही आंसर है वो बात है। अब सेकेंड नंबर पे इसमें कौन सी व्यवसायिक क्रिया है, तो फ्रेंड इसका जो सही आंसर होगा वो होगा फर्स्ट, माल का क्रय एवं विक्रय। गैर व्यवसायिक संगठन का मुख्य उद्देश्य उद्देश्य होता, तो फ्रेंड इसका जो थर्ड ऑप्शन है अधिकतम सेवा करना, वो सही ऑप्शन हो जाएगा। अब फ्रेंड फोर्थ नंबर पर देख सकते हैं कि व्यवसाय में सफलता प्राप्त करने के लिए आवश्यक है, तो इसमें कुशल व्यापार संगठन, आपका कुशल व्यापार संगठन होना सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट, जो सेकेंड नंबर का है वो सही हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा। एंड फ्रेंड फिफ्थ नंबर पे रहा है व्यावसायिक संगठन निम्नलिखित को प्रोत्साहित प्रदान करता है, तो दक्षता, इसमें का जो थर्ड ऑप्शन है वो सही आंसर हो जाएगा। और फ्रेंड सिक्स नंबर पे देख सकते हैं व्यवसाय का प्राथमिक उद्देश्य है, तो फ्रेंड इसमें जो फोर्थ नंबर पे है सेवा पहले लाभ बाद में, ये सही ऑप्शन हो जाएगा। अब फ्रेंड अब सातवें नंबर पे देख सक देख लेते हैं यह उद्योग में शामिल है, तो इसका फ्रेंड जो फर्स्ट ऑप्शन है वो सही हो जाएगा, माल का निर्माण। और फ्रेंड एट नंबर पे जो क्वेश्चन है किसका क्षेत्र विस्तृत है, तो फ्रेंड इसमें जो दो नंबर है या सेकेंड नंबर बोल सकते हैं व्यवसाय, वो सही आंसर हो जाएगा। अब फ्रेंड हल्का सा स्क्रॉल करके और हम नीचे जाते हैं तो नाइन नंबर पे आप देख सकते हैं व्यापार का अर्थ है, तो फ्रेंड इसमें जो थर्ड नंबर पे है वस्तुओं की खरीद एवं बिक्री, ये सही ऑप्शन हो जाएगा। The meaning of trade manufacturing and commodity insurance and banking service purchase and sales of commodity, तो इसमें जो फ्रेंड है third number purchase and sales of commodity, वो सही आंसर हो जाएगा। और फ्रेंड जो दसवें नंबर पर निम्नलिखित में से कौन सा सही है, तो फ्रेंड इसमें का जो थर्ड नंबर का है वो सही आंसर हो जाएगा, वाणिज्य व्यवसाय का एक हिस्सा है। अब फ्रेंड ग्यारहवें नंबर पर देख लेते हैं उद्योग इसमें शामिल है, माल का उत्पादन, जो फ्रेंड फोर्थ नंबर का ऑप्शन है ये इसका सही आंसर है। अब फ्रेंड ट्वेल्थ नंबर पर देख लेते हैं निम्नलिखित में से कौन सा विनिर्माण उद्योग नहीं है, तो फ्रेंड जैसा कि आप देख सकते हैं बारह नंबर पे जो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा वो फोर्थ नंबर है, फलों का उत्पादन जो है ये इसका सही ऑप्शन हो जाएगा। अब फ्रेंड स्क्रॉल करके नीचे जाते हैं तो थर्टीन नंबर पे देख सकते हैं व्यवसाय को व्यवस्थापित करने के लिए यह आवश्यक है। मीन व्यवसाय की स्थापना करने के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या होता है? तो फ्रेंड इसमें जो फोर्थ नंबर वो सही हो जाएगा। बेसिकली सभी जब को सभी का कॉम्बिनेशन बनता है तब एक सही व्यवसाय की स्थापना होती है। अब फ्रेंड फोर्टीन नंबर पर देख लेते हैं, यह एक व्यवसाय की स्थापना में उठाया जाने वाला तीसरा कदम है। तो फ्रेंड फोर्टीन नंबर का जो है इसमें जो सही आंसर हो जाएगा वो फर्स्ट हो जाएगा, वस्तु का विश्लेषण। अब फ्रेंड फिफ्टीन नंबर पर देख लेते हैं, एक कुशल आयोजक को एकत्र करना होता है। तो फ्रेंड जो पंद्रहवें नंबर पर है वो उसका सेकेंड ऑप्शन है जो वो सही हो जाएगा, तीन एम ऐसा करके कुछ दिया है, तीन एम करके जो सही हो जाएगा। व्यवसायिक संगठन निर्धारित राशि प्राप्त करने का हकदार है, इसे प्राप्त होने वाला पार, वाला पारिस, पारिश्रमिक है। तो फ्रेंड इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो है थर्ड नंबर पे है, दोनों जो थर्ड नंबर पे वो उसका सही आंसर हो जाएगा। फ्रेंड हल्का सा हम और स्क्रॉल करके जाते हैं नीचे, व्यवसायिक संगठन का सबसे पुराना रूप है। तो फ्रेंड इसमें ऐसा पूछा गया कि व्यवसायिक संगठन का जो सबसे पुराना तथा प्रचलन है वो एकल व्यापार, जो कि सेकेंड नंबर का है, एकल व्यापार सेकेंड नंबर पर देख सकते हैं, वो सही आंसर हो जाएगा। अब फ्रेंड एटीन नंबर पे देख लेते हैं, संयुक्त स्कंद कंपनी के अधिकतम शेयरधारी हो सकते हैं शेयरों की संख्या तक, मीन जिस बेस पे शेयर होते हैं तो इसका फोर्थ नंबर वो सही हो जाएगा। साझेदारों की साझेदारों में साझेदारी की न्यूनतम संख्या होती है। तो फ्रेंड नाइनटीन नंबर पे जो क्वेश्चन है उसका सही आंसर हो जाएगा और फर्स्ट वाला ऑप्शन दो, एकल व्यापार पंजीकृत किया जाता है। तो फ्रेंड इसका जो सही आंसर हो जाएगा कोई प्रावधान नहीं है। अब फ्रेंड का सा स्क्रॉल करके हम नीचे जाते हैं और देख लेते हैं ट्वेंटी वन नंबर पे कौन सा सही है। एक संयुक्त हिंदू पारिवारिक व्यवसाय के व्यवसाय में सदस्यता प्राप्त है। तो फ्रेंड इसमें इसका जो सही आंसर हो जाएगा सेकेंड वाला, जन्म से। अब फ्रेंड एकल स्वामित्व की देयता है, इसका फ्रेंड जो सेकेंड ऑप्शन है वो असीमित, वो सही आंसर हो जाएगा। एकल स्वामित्व में सदस्यों की अधिकतम संख्या होती है। तो फ्रेंड इसका जो फर्स्ट ऑप्शन है फर्स्ट, वो सही आंसर हो जाएगा। व्यवसायिक संगठन का सबसे पुराना रूप है, जैसा कि फ्रेंड ये क्वेश्चन आई थिंक दो बार ये रिपीट हो गया क्या, इसमें जो है एकल व्यवसाय आई थिंक ऊपर भी यही क्वेश्चन दिया हुआ था, तो एकल व्यापार जो है वो सबसे पुराना प्रक्रिया है। अब फिर 25 नंबर देख सकते हैं कि भारत में व्यवसायिक संगठन के रूपों की अधिकतम संख्या है। तो फिर इसका फोर्थ नंबर का जो है एकल व्यवसाय वो सही आंसर हो जाएगा, मीन्स वही एक, एक, सही आंसर है। अब फिर 26 नंबर देख सकते हैं कि भारत में व्यवसायिक संगठन का सबसे लोकप्रिय रूप है।
तो इसका एकल व्यापारी। तो फ्रेंड ये सिमिलर क्वेश्चन एक टाइप ही नहीं है, बेस ही एकल व्यापारी जो फर्स्ट नंबर का है वो इसका सही आंसर है। सामान्य व्यवसाय के लिए एक फर्म में भागीदारी की अधिकतम संख्या होती है। तो फ्रेंड सामान्य व्यवसाय के लिए इसका जो थर्ड नंबर है ट्वेंटी, वो सही आंसर हो जाएगा। फ्रेंड ट्वेंटी एट नंबर पे देख लेते हैं क्या है। बैंकिंग व्यवसाय के लिए एक फर्म में भागीदारों की अधिकतम संख्या होती है। तो फ्रेंड इसका सेकेंड नंबर जो है दस वो हो जाएगा। अब फ्रेंड हल्का सा स्क्रॉल करके नीचे जाते हैं, हम देख लेते हैं ट्वेंटी नंबर नाइन नंबर पे पार्टनर सीड डीड होनी चाहिए, स्टाम्प पेपर एवं लिखें, जो थर्ड नंबर है वो इसका सही आंसर है। अब फ्रेंड थर्टी नंबर पे देख ले देख देखते हैं क्या है। साझेदारी को कब भंग किया जाता है? एक साझेदारी के विकृत मस्तिष्क के होने के कारण, बेसिकली वो जब पागल या फिर दिवालिया वगैरह घोषित हो जाता है उस स्थिति में, तो इसका जो सेकेंड है वो सही आंसर है। अब फ्रेंड थर्टी वन नंबर पे जो है फर्म के ऋणों के संबंध में भागीदार को देता है, इस पर जो फर्स्ट है वो सही आंसर हो जाएगा असीमित। अब फ्रेंड थर्टी टू नंबर पे हम देख लेते हैं क्या है, सीमित साझेदारी का अर्थ है। तो फ्रेंड इसका जो सही आंसर है सेकेंड नंबर पे हो जाएगा सभी साझेदारों का सीमित दायित्व होना, ये सही आंसर हो जाएगा। साझेदारी का पंजीकरण पंजीकरण है एक ऐच्छिक, इसका ये जो फर्स्ट नंबर है वो सही आंसर हो जाएगा। एक फर्म का अनिवार्य समापन होता है एक को छोड़ सभी साझेदारियों का दिवालिया होने की स्थिति में। तो फ्रेंड इसका जो फोर्थ नंबर है वो सही आंसर है। अब फ्रेंड थर्टी फाइव नंबर पर देख लेते हैं कि एक संयुक्त स्कंद कंपनी का पंजीकरण ये फ्रेंड अनिवार्य होता है, तो इसका जो फर्स्ट नंबर है वो सही आंसर हो जाएगा। अब फ्रेंड नेक्स्ट देख लेते हैं, एक निजी कंपनी के सदस्यों की न्यूनतम संख्या होती है, तो इसका फ्रेंड जो आंसर हो जाएगा वो दो, जो कि फोर्थ नंबर पर है। अब फ्रेंड नेक्स्ट देख लेते हैं, एक निजी कंपनियों के सदस्यों की अधिकतम संख्या होती है, तो फ्रेंड इसका जो सेकेंड ऑप्शन है दो सौ करके है वो सही आंसर इसका है। अब फ्रेंड नेक्स्ट देख लेते हैं, एक सार्वजनिक कंपनी के सदस्यों की न्यूनतम संख्या होती है, तो फ्रेंड इसमें न्यूनतम संख्या सात होती है जो कि फर्स्ट नंबर इसका सही हो जाएगा। एक सार्वजनिक कंपनी के सदस्य सदस्यों की अधिकतम संख्या है जो कि थर्टी नाइन नंबर का असीमित, इसका फोर्थ ऑप्शन सही हो जाएगा। एक निजी कंपनी लगाती है, तो फ्रेंड देख लेते हैं कि एक निजी कंपनी लगाती है कुछ प्रतिबंध, इसका जो फर्स्ट ऑप्शन है वो सही हो जाएगा। अब नेक्स्ट पे है, एक संयुक्त स्कंद कंपनी की सम, सबसे महत्वपूर्ण योग्यता क्या है, सीमित दायित्व, इसका जो फर्स्ट ऑप्शन है वो सही आंसर है। अब फ्रेंड हल्का सा स्क्रॉल करके देख लेते हैं कि नेक्स्ट क्या है, एक सर सहकारी समिति में न्यूनतम सदस्यों की संख्या है, तो फ्रेंड इसका जो आंसर हो जाएगा थर्ड नंबर पे जो टेन है वो सही आंसर इसका हो जाएगा। अब फ्रेंड देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, सहकारी समिति में सदस्यों की अधिकतम संख्या है। तो इसमें फ्रेंड असीमित होती है, जो फोर्थ नंबर है वो सही हो जाएगा। फ्रेंड अब एक नेक्स्ट पे देख लेते हैं। एक सहकारी समिति में सदस्यों का दायित्व होता है सीमित और असीमित दोनों हो सकता है। तो 44 नंबर का फर्स्ट क्वेश्चन जो है, फर्स्ट जो है ऑप्शन है वो सही हो जाएगा। अब फ्रेंड नेक्स्ट देख लेते हैं, सहकार सहकारी समिति का मुख्य उद्देश्य है सेवा करना। तो फ्रेंड इसका फर्स्ट ऑप्शन वो सही आंसर है। सहकारी सहकारी स्टोर्स में व्यापार होता है केवल नगद में, तो इसका फर्स्ट ऑप्शन जो है वो सही आंसर हो जाएगा। अब फ्रेंड नेक्स्ट में एक व्यक्ति कंपनी में न्यूनतम सदस्यों की, एक व्यक्ति कंपनी में न्यूनतम सदस्यों की संख्या होती है। तो फ्रेंड इसमें जो फर्स्ट ऑप्शन है वो सही हो जाएगा एक फर्स्ट। अल्फ्रेड वेबर का जन्म स्थान है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा जर्मनी। इनका जन्म जो वहाँ जर्मनी में हुआ था। नेक्स्ट आंसर, वेबर ने औद्योगिक स्थानीकरण के कारणों को भागों में विभाजित किया था। तो फ्रेंड इसका जो सही आंसर हो जाएगा फर्स्ट वाला, दो भागों में डिवाइड किया था। मेरठ में चीनी उद्योग के स्थानीकरण का मुख्य कारण है कच्चा माल। तो फ्रेंड यहाँ पे कच्चा माल ज़्यादा पर्याप्त होता है, तो सेकेंड ऑप्शन है वो सही आंसर हो जाएगा। अलीगढ़ में ताला उद्योग के स्थानीकरण का प्राथमिक कारण है सरकारी नीति। ये फ्रेंड फोर्थ वाला जो ऑप्शन है वो इसका सही आंसर हो जाएगा। अब फ्रेंड देख लेते हैं इसमें जो 52 नंबर पे क्वेश्चन है, मुंबई में सूती वस्त्र उद्योग के स्थानीकरण का प्राथमिक कारण है। इसमें जो थर्ड नंबर है आर्द्र जलवायु, वो सही हो जाएगा। सार्जेंट फ्लोरेंस को औद्योगिक स्थान का सिद्धांत इस इस पर आधारित है। तो फ्रेंड इसमें जो सेकेंड ऑप्शन है वो सही आंसर हो जाएगा। अब 54 नंबर पे प्लांट के आउट प्लांट लेआउट एक प्रक्रिया है। तो फ्रेंड इसमें जो थर्ड नंबर है वो इसका सही आंसर है। प्लांट लेआउट के उद्देश्य के अनुसार काम की मात्रा करता है। इसमें जो फ्रेंड है सेकेंड नंबर अधिकतम, वो सही आंसर हो जाएगा। फ्रेंड स्क्रॉल करके नीचे जाते हैं, देख लेते हैं। उत्पादन के दृष्टिकोण से, उत्पादन के दृष्टिकोण से उत, उत्पादन उत्पादन के तरीके हैं। तो फ्रेंड जो इसका आंसर हो जाएगा थर्ड नंबर पे थ्री जो है वो हो जाएगा। लेआउट की प्रणाली किस सिद्धांत पर है? तो फ्रेंड इसका जो आंसर हो जाएगा वो सेकेंड नंबर पे है, जो वो सही आंसर हो जाएगा। अब फ्रेंड 57 नंबर तो हो गया, 58 देख सक देख लेते हैं। लेआउट योजना बड़े भागों के निर्माण के लिए उपयुक्त है। तो फ्रेंड इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो थर्ड नंबर पे जो दिया हुआ है वो इसका सही आंसर हो जाएगा।
अनुकूलित आकार उस आकार को संदर्भित करता है। तो फ्रेंड इसमें जो फोर्थ नंबर पे है वो, वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब फ्रेंड एक प्रतिनिधि फर्म का आकार है हमेशा एक ही, जो थर्ड नंबर पे है वो इसका सही आंसर है। अब फ्रेंड देख लेते हैं कि संयुक्त फर्म प्रस्तुत किया जाता है, तो इसका फ्रेंड जो फर्स्ट वाला ऑप्शन है वो सही आंसर है। अनुकूलतम आकार है, तो फ्रेंड इसमें जो सेकेंड है वो इसका सही आंसर है। अब सिक्सटी थ्री पे देख लेते हैं, एक प्रतिनिधि फर्म का जीवन है, तो इसका फ्रेंड जो फर्स्ट वाला ऑप्शन है वो सही आंसर है, लंबा करके जो दिया हुआ है। अब फ्रेंड हल्का सा और स्क्रॉल करके बेसिकली अब हम लास्ट चरण में चल रहे हैं। एक प्रतिनिधि फर्म विचारधारा है, एक प्रतिनिधि विचारधारा है, तो फ्रेंड इसमें जो सेकेंड नंबर पर है वो मार्शल की, वो सही आंसर हो जाएगा। ट्रस्ट का जन्म स्थान है, तो फ्रेंड इसमें जो सेकेंड नंबर है अमेरिका, वो इसका राइट आंसर है। संघ का जन्म स्थान है, तो फ्रेंड संघ का जन्म स्थान अमेरिका है, तो इसमें जो थर्ड नंबर है वो सही आंसर हो जाएगा। अब फ्रेंड अब देख लेते हैं सिक्सटी सेवन नंबर पे अनौपचारिक संगठन स्थापित किए जाते हैं, तो फ्रेंड इसमें जो फर्स्ट नंबर है वो इसका सही आंसर हो जाएगा। अब फ्रेंड होल्डिंग कंपनी है, तो होल्डिंग कंपनी फ्रेंड वैधानिक होती है, तो इसमें जो फर्स्ट वाला ऑप्शन है वो सही आंसर है। अब फ्रेंड सिक्सटी नाइन पे है सम्मिश्रण का मूल उद्देश्य है, तो फ्रेंड इसमें जो सेकेंड नंबर है वो इसका सही आंसर है। अब संघों की उत्पत्ति अमेरिका में हुई थी, मीन किस सन में हुई, तो फ्रेंड इसमें जो सेकेंड ऑप्शन है नाइन एटीन, जो इसमें जो सेकेंड ऑप्शन है वो सही आंसर है। अब फ्रेंड नेक्स्ट देख लेते हैं युक्तिकरण का जन्म स्थान है, तो फ्रेंड इसमें जर्मनी में हुआ था, तो ये सेकेंड जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। अब फ्रेंड जो नेक्स्ट है युक्तिकरण में उत्पादकता और उत्पाद दोनों हैं, तो इसमें सेकेंड आंसर, सेकेंड जो ऑप्शन है वो सही आंसर हो जाएगा। वैधानिक प्रतिबंध की तुलना में युक्तिकरण है, तो फ्रेंड जो 73 नंबर है इसका जो आंसर हो जाएगा वो फर्स्ट नंबर पे हो जाएगा। युक्तिकरण के लिए मालिकों का दृष्टिकोण है, तो फ्रेंड इसमें जो 74 का है वो थर्ड ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। और फ्रेंड जो लास्ट है भारत में उद्योगों के लिए युक्तिकरण है, तो फ्रेंड आवश्यक, इसमें जो फर्स्ट वाला ऑप्शन है वो सही हो जाएगा। तो फ्रेंड जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने करीब करीब मीन जितने के थे, और जो फ्रेंड इसकी एक्यूरेंसी है करीब करीब 99% से 100% के आसपास मैंने अपनी तरफ से पूरी कोशिश किया है। तो फ्रेंड अगर आपकी वीडियो पसंद आए आपके लिए तो आई होप जो वीडियो लास्ट तक देखें उनके लिए यूजफुल तो पक्का होने वाली है। तो एक चैनल को सब्सक्राइब कर देना, अपने फ्रेंड जोन में शेयर कर देना और साथ में बेल आइकन फ्रेंड जरूर प्रेस कर दें। और फ्रेंड वीडियो के लास्ट में एक चीज़ और बोलना चाहूँगा, इस वीडियो का जो मैक्सिमम क्रेडिट है वो मेरे छोटे भाई तथा उसके एक फ्रेंड जो कि सिबली कॉलेज से पढ़ती हैं, उन्होंने पेपर को सॉल्व करने में अच्छी खासी हेल्प की थी भाई, और उन दोनों लोग ने मिल के अच्छा खासा सॉल्व किया था तथा कुछ मैंने भी कवर किया था, जिसकी वजह से इतना कम टाइम में ये बन पाया। तो special thanks to both of you. Okay friend, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching this video.